नमस्कार, पंजाब सक्सेस मंत्रा के इस यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है और आज हम डिस्कस करेंगे 10 इंपॉर्टेंट MCQs for your exams. ठीक है, तो 10 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज जो है मैं आपके सामने लेके आया हूं और बहुत ही बेहतर क्वेश्चन है, पिछली बार के मुकाबले आपको बहुत मजा आएगा इनको अटेम्प्ट करने में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, ये है फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने। फर्स्ट क्वेश्चन है formation of Muslim Nationalist Party. देखो पहला क्वेश्चन, पहला जो पॉइंट दिया हुआ है formation of Muslim Nationalist Party दिया हुआ है। अब इस क्वेश्चन में करना क्या है, देखो जैसे यहाँ पे दिए हैं पांच पॉइंट्स, इनको आपको क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस में लगाना है, सही सीक्वेंस में लगाना है, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है। तो ये देखो पांच आपको पॉइंट दिए हुए हैं। जैसे पहला पॉइंट, जैसे मैंने बोला formation of Muslim National Party, इसकी एक डेट है। उसके बाद Surat split of Indian National Congress, इसकी एक डेट है। Gandhi ji became Congress president for the only time, इसकी भी एक तारीख है। फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, इसकी भी तारीख है। और Pattabhi Sitaramayya lost presidential election, Congress presidential election to Subhash Chandra Bose. ये पांचों इतिहास में घटी अलग-अलग घटनाएं हैं, सबकी अपनी एक तारीख है और उस तारीख के हिसाब से आपको इन्हें सही क्रम में लगाना है, क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस में लगाना है। ठीक है, तो ये आपके पास ऑप्शंस है। सीक्वेंस जो दिया हुआ है two three one four five, two one five three four, three five one two four या थ्री फोर टू वन फाइव। देख लो, अब आप इसको अटेम्प्ट कर सकते हो और इसमें जो आपका सही जवाब है वो है आपका ए। ठीक है, ए इसमें सही जवाब है। क्यों, अब मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि इसमें हमें डेट्स जो है वो समझनी होंगी। सूरत स्प्लिट ऑफ कांग्रेस ये इवेंट है 1907 का, क्योंकि ये घटना घटी थी 1907 में जब कांग्रेस के अंदर एक स्कीम हुआ था, एक स्प्लिट हुआ था। ठीक है, उसके अलावा फॉर्मेशन, अब उसके बाद आ जाता है गांधी जी। गांधी जी जो है वो कांग्रेस प्रेसिडेंट बने थे बेलगाम सेशन में, बेलगाम सेशन में जब उन्हें स्पेशली इनवाइट किया गया था मौलाना अबुल कलाम आजाद के द्वारा to reunite the Congress. Swaraj party जो है उसने अपनी राह अलग कर ली थी, स्वराजिस्ट जो है वो कांग्रेस को छोड़ के चले गए थे, तो फैसला लिया गया कि वापस से रीयूनाइट किया जाए और उसी के लिए जो है बेलगाम सेशन ऑर्गेनाइज किया गया था। ठीक है, उसके बाद फिर आता है आपका formation of Muslim Nationalist Party, ये उन्नीस सौ उनतीस में हुआ, ये इवेंट था उन्नीस सौ उनतीस का। और ये आप ये ध्यान रखना, ये ऑल इंडिया मुस्लिम लीग नहीं है, ये मुस्लिम नेशनलिस्ट पार्टी है जो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग से अलग होकर बनाई गई थी। ठीक है, तो ये है उन्नीस सौ उनतीस में बनी मुस्लिम नेशनलिस्ट पार्टी। उसके अलावा फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, ये घटना घटी थी 1930 से, मतलब नवंबर 1930 से जनवरी 1931 तक के बीच में फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई थी। तो ये उसके बाद आती है और सबसे लास्ट में आती है पत्ताभी सीतारमैया जो है वो कांग्रेस प्रेसिडेंशियल चुनाव जो है वो त्रिपुरी सेशन में हार गए थे सुभाष चंद्र बोस से। सुभाष चंद्र बोस के अगेंस्ट पत्ताभी सीतारमैया को खड़ा किया था गांधी जी ने अपना कैंडिडेट, जिनको सुभाष चंद्र बोस ने बड़े मार्जिन से डिफीट कर दिया था। ठीक है, तो उसके बाद फिर सुभाष चंद्र बोस जीत तो गए चुनाव और उन्होंने कांग्रेस के प्रेसिडेंटशिप से रिजाइन कर दिया था। ठीक है, चलिए, तो इसमें सीक्वेंस क्या हुआ, 2 3 1 4 5, क्योंकि यहाँ पे आ गया आपका 1907, यहाँ पे आ गया उन्नीस सौ उनतीस और यहाँ पे आ गया 1924, यहाँ पे आ गया 1930 31 और इधर आ गया उन्नीस सौ उनतालीस, 1939। तो करेक्ट सीक्वेंस क्या हुआ, सबसे पहले आएगा 2 3 1 4 और 5, ये सीक्वेंस है, इसीलिए आपका ऑप्शन ए इसमें सही है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ये, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। पहला स्टेटमेंट दिया है William Bentinck was made first governor general of India after the implementation of Charter Act of 1833। पहला स्टेटमेंट कहता है कि भाई गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बनाए गए थे Lord William Bentinck after the implementation of Charter Act of 1833। ठीक है, और दूसरा है इंडियन लेजिस्लेटिव काउंसिल जो है वो बनाई गई थी पिट्स इंडिया एक्ट के द्वारा। ठीक है, दूसरी स्टेटमेंट ये कहती है। तीसरी स्टेटमेंट कहती है open competition for civil servants was introduced by British through Charter Act of 1853। Open competition जो है वो शुरू किया गया था अंग्रेजों के द्वारा बाय चार्टर एक्ट ऑफ 1853। और चौथा मैकॉले कमेटी जो है वो सिविल सर्विसेज से जुड़ी हुई है। तो आपको बताना है इसमें सही उत्तर। तो आप एक बार देख लीजिए और फिर आप इसमें आंसर कर सकते हैं। ऑप्शन है 1 ओनली, 1 2 एंड 4, 1 3 4 या फिर ऑल आर करेक्ट। तो इसमें सही उत्तर है आपका C. C is your correct answer. अब इसके पीछे का रीजन बता देता हूं मैं आपको। 1 3 4 आर करेक्ट। देखो पहला तो पॉइंट बिल्कुल सही है, विलियम बेंटिक वैसे तो 1828 में governor general of British occupied territories बन, जो है बनाए गए थे और वो भारत 1828 में आ गए थे काम करने, लेकिन 1833 में चार्टर एक्ट 1833 के साथ उनका जो रैंक है उसे बढ़ा दिया गया था और उन्हें बना दिया गया था गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, और पहले गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया भी बने थे वो इस एक्ट के द्वारा। उसके बाद इंडियन लेजिस्लेटिव काउंसिल जो है, नहीं जी ये तो पिट्स इंडिया एक्ट में तो ऐसा कुछ भी नहीं था, पिट्स इंडिया एक्ट में तो था कि East India Company became a subordinate department of British crown या ब्रिटिश पार्लियामेंट, ठीक है। तो इसी वजह से, लेकिन उसमें लेजिस्लेटिव काउंसिल्स का तो प्रोविजन आया 1861 in first Indian council act से, ठीक है। तो ये वाला स्टेटमेंट आपका रॉन्ग है, ठीक है। Open competition for civil services जो है 1853 से, बिल्कुल ठीक, इस ये जो है इसी से इंट्रोड्यूस किया गया था और उसी के द्वारा एक कमेटी बनाई गई थी, मैकॉले कमेटी, जिस जो सिविल सर्विसेज के लिए जो है रिकमेंडेशंस करेगी। तो ये दोनों जो है वो ठीक है, ठीक है। तो वन थ्री फोर इसमें आपका सही उत्तर है, इसलिए आपका आंसर है सी, ठीक है। चलो अगले सवाल पर चलते हैं जल्दी से। अगला सवाल है आपका identify the correct statement from the following. ये जो आगे दी हुई है, अब ये इंडिया आफ्टर इंडिपेंडेंस के इतिहास में से एक सवाल लिया गया है। पहला पॉइंट है Andhra was first state to be formed on linguistic basis. Andhra Pradesh को भाषा के आधार पे जो है बनाया जाने वाला वो पहला स्टेट था, मतलब ठीक है। तो पहला पॉइंट ये कह रहा है। दूसरा कह रहा है JVP committee recommended the creation of linguistic states, मतलब जेवीपी कमेटी जो है उसने रिकमेंड किया था कि राज्यों को भाषा के आधार पे बनाया जाना चाहिए, ठीक है। लेकिन इसमें आपका जो सही उत्तर है वो है A, one only is correct, ठीक है। क्यों? क्योंकि आंध्र प्रदेश जो है इन 1953 में, देखो बहुत आ, अब हैदराबाद स्टेट जो है उसको आंध्रा स्टेट बना दिया गया था 1948 में। उसके बाद फिर आ, क्योंकि आंध्रा जो है एक्चुअली जो है हैदराबाद जो है, सॉरी मैंने ये बोल दिया गलत, हैदराबाद स्टेट हुआ करता था जिसको भारत में मिलाया गया 1948 में। हैदराबाद को मद्रास प्रेसिडेंसी का हिस्सा बनाया गया था 1948 में। मद्रास प्रेसिडेंसी जो अर्लियर एग्जिस्टिंग प्रेसिडेंसी थी ब्रिटिश एरा में, उसका ही हिस्सा उसे बना दिया गया था। लेकिन क्योंकि भाषा का विवाद था वहां पर, आंध्र प्रदेश में जो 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 हैदराबाद का रीजन था वहां पर जो है तेलुगु भाषा बोली जाती थी, मद्रास में तमिल बोली जाती थी, तो तमिल तेलुगु लोगों के बीच में विवाद था भाषा का। इसी वजह से 1953 में एक बड़ा आंदोलन हुआ और भारत सरकार मजबूर हुई उन्नीस सौ तिरपन में पहली बार जो है एक ऐसा राज्य का गठन किया गया जिसे प्योरली भाषा के आधार पर किया गया था। तो फर्स्ट लिंग्विस्टिक स्टेट जो है वो आंध्र प्रदेश बना 1953 में जो वजूद में आया, ठीक है। तो ये वाला ठीक है। दूसरा, जेवीपी कमेटी जो है इसने भाषा के आधार पे ये रेकमेंड किया कि भाई राज्यों को बनाया जाना चाहिए। ये 1948 में बनाई गई थी जेवीपी कमेटी। मैं इसके मेंबर्स आपको दिखाता हूँ। ये थे तीन मेंबर्स, एक तो साहब जवाहरलाल नेहरू, उसके बाद वल्लभ भाई पटेल और तीसरे पत्ताभी सीतारामैया। अभी मैंने इनका नाम लिया था जो सुभाष चंद्र बोस से उन्नीस सौ उनतालीस में त्रिपुरी सेशन में इलेक्शन हारे थे, ठीक है। तो अब जेवीपी कमेटी 1948 में बनाई गई थी धार कमीशन के बाद। इनसे सवाल ये पूछा था, जो सवाल था इनके सामने कि भाई क्या राज्यों का गठन भाषा के आधार पर किया जाना चाहिए। दोनों एस के धार कमीशन और जेवीपी कमेटी दोनों ने इस बात से साफ इनकार किया था कि जो राज्य हैं उनको भाषा के आधार पर नहीं बनाया जाना चाहिए, सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस जो है उसके आधार पर राज्यों का गठन किया जाना चाहिए, उन, उसके आधार पर बनाया जाना चाहिए। ठीक है, तो इसीलिए ये वाला पॉइंट आपका रॉन्ग हो गया, ओनली वन इज करेक्ट. ठीक है, ये फाइनली उसके बाद फजल अली कमीशन था 1955 में जिसका गठन किया गया था। फजल अली कमीशन ने ये कहा था कि हाँ ठीक है, राज्यों को भाषा के आधार पर बनाया जा सकता है। Next question number four, which of the following initiatives was were taken by Sher Shah Suri to promote trade and commerce? ठीक है, पहला introduction of gold, silver, copper coins of uniform standard. एक यूनिफॉर्म स्टैंडर्ड के सोने, चांदी और तांबे के सिक्के जो है वो जारी किए हमारे शेरशाह सूरी ने। दूसरा, उन्होंने ग्रैंड ट्रंक रोड का रिस्टोरेशन करवाया, दूसरा पॉइंट ये कहता है। तीसरा कहता है Sher Shah Suri introduced first rupee gold coin which was known as rupiah. तो तीसरा क्या कहता है कि शेरशाह सूरी ने पहला सोने का सिक्का जारी किया जिसे रुपया कहा गया। ठीक है, तो एक बार थोड़ा ध्यान से हर स्टेटमेंट पर नजर मारो और फिर मैं आपको आंसर बताता हूँ। ऑप्शंस आपके सामने है, इसी में से आपको सही उत्तर चुनना है। One only, two only, one and two only या वन टू एंड थ्री। ठीक है, तो इसमें सही उत्तर जो आपका है वो है C, one and two only is correct. क्यों? पहला सही है, देखो हाँ, शेरशाह सूरी ने सोने, चांदी और तांबे के सिक्के जो है वो जारी किए थे। उसके अलावा ग्रैंड ट्रंक रोड जिसका पहली बार जो उसका जो निर्माण कराया था वो मौर्य काल में चंद्रगुप्त मौर्य ने करवाया था। उसके बाद शेरशाह सूरी ने इसको रिस्टोर करवाया। ठीक है, उसके बाद आता है शेरशाह सूरी ने पहला रुपया जारी किया। हाँ हाँ, ये हाफ स्टेटमेंट ठीक है, पहला रुपया जारी किया और लेकिन वो it was silver coin, silver coin जिसका वेट 178 ग्राम्स था। ठीक है, चांदी का सिक्का था जिससे ये जो मॉडर्न जो हमारी करेंसी है उसको रुपया नाम मिला। लेकिन ये जो है यहाँ पे लिखा है कि गोल्ड कॉइन, गोल्ड कॉइन नहीं जारी किया था। ठीक है, तो रुपया जो है वो चांदी का सिक्का था, गोल्ड का नहीं था, ये ध्यान रखना। ठीक है, इसी वजह से ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाती है। That's why your answer becomes C, one and two only. ठीक है, चलो नेक्स्ट Which of the following was were part of Aurangzeb's religious policies? ठीक है, तो आपको बताना है इनमें से कौन सी जो है औरंगजेब की रिलीजियस पॉलिसीज में से था। First, ban on payment of jizya by non Muslims, पहला कि उन्होंने बैन लगा दिया था जिजिया का नाम का जो कर था उस पे जो नॉन मुस्लिम से लिया जाता था। दूसरा, उन्होंने ही promoted construction of new temples, उन्होंने नए मंदिरों के निर्माण पे बहुत ज्यादा जोर दिया था। तीसरा, appointment of officials to regulate activities forbidden by the Sharia, ऐसे अफसरों का उन्होंने जो है वो, अ, अपॉइंटमेंट किया था या उन्हें काम पे लगाया था जो ये ध्यान रखेंगे कि भाई शरिया के जो, अ, नियम कानून है उन्हें सही तरीके से फॉलो किया जा रहा है। ठीक है, तो इसमें ऑप्शन है आपके सामने three only, one and two only, two and three only और वन टू एंड थ्री। तो सही उत्तर है आपका ए, ए इज करेक्ट, मतलब थ्री ओनली इज करेक्ट। तो जिजिया नाम का जो टैक्स या कर जो औरंगजेब ने इंट्रोड्यूस किया था वो रीइंट्रोड्यूस किया था। देखो पहले जिजिया जो है अकबर के दौ-, दौर में हटा लिया गया था, इसको वापस से रीइंट्रोड्यूस करने वाले थे औरंगजेब। ऑर्थोडॉक्स इस्लाम में बिलीव करते थे, तो इसी वजह से ये तो पहला पॉइंट आपका गलत हो जाएगा। ठीक है, तो इन्होंने बैन नहीं लगाया, इन्होंने तो रीइंट्रोड्यूस किया था। उसके बाद कंस्ट्रक्शन ऑफ न्यू टेम्पल्स, हाँ नए मंदिर उन्होंने बिल्कुल इन नए मंदिर क्या पुराने मंदिर तोड़ डाले और उसके अलावा नए मंदिर बिल्कुल नहीं बनने दिए। तो ये क्यों प्रमोट करते कंस्ट्रक्शन, ये तो ऑर्थोडॉक्स इस्लाम में बिलीव करते थे जिसमें बुत परस्ती बिल्कुल ही गलत चीज थी, तो ये इन्होंने नहीं किया। उसके बाद appointment of officials to regulate, हाँ ये किया था, तो ये बिल्कुल सही है, that's why three only is correct. ठीक है, चलो अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल, which of the following was were written by Kalidas, इनमें से कौन सा जो वर्क है वो उसके लिए हम कालिदास को श्रेय दे सकते हैं। तो पहला है मृच्छकटिका, दूसरा अभिज्ञ-, अभिज्ञान शकुंतलम, तीसरा हर्षचरित। ठीक है, तो ऑप्शन आपके सामने है one and two only, two and three only, two only या वन एंड थ्री ओनली। तो सही उत्तर मैं आपको बता देता हूं, सही इसमें सिर्फ एक ही है जो आपका सी। क्यों, अब एक बार देख लेते हैं। मृच्छकटिका के रचयिता थे शूद्राका, अभिज्ञान शकुंतलम के कालिदास और हर्षचरित के बाणभट्ट। तो अभिज्ञान शकुंतलम बस जो है वो कालिदास की रचना है। कालिदास, अ, गुप्ता वंश के समय में एक मशहूर कवि थे। भा-, भारत में जो, अ, कवि परंपरा है उसकी, उसकी, उसका जो बहुत बड़ा श्रेय है वो दिया जाता है किसको, ये हमारे कालिदास को, ठीक है। और जब गुप्ता पीरियड था तो गुप्ता पीरियड जो है ये उत्तर भारत में इसे कह सकते हैं गोल्डन एज था उत्तर भारत का। और इस समय पे राजाओं ने बहुत ज्यादा आर्ट, कल्चर, लिटरेचर और बहुत एस्ट्रोनॉमी जैसी चीजों पे बहुत ज्यादा फोकस किया था, बहुत ज्यादा बढ़ावा दिया था। वो गुप्ता किंग्स जो है इन चीजों के बहुत बड़े पेट्रन्स थे, ठीक है। तो इसी समय पर जो है उनके कोर्ट में मौजूद थे कालिदास, ठीक है। और कालिदास ने रचना की थी अभिज्ञान शाकुंतलम की। चलो next, with reference to the reign of Firoz Shah Tughlaq consider the following statement. Firoz Shah Tughlaq से जुड़ी हुई इन सभी स्टेटमेंट्स पर एक बार नजर मारिए और फिर उसके बाद आपको बताना है कौन सा उत्तर इसमें से सही है। पहला, ही establish the Tughlaq dynasty in India. पहला तो कि उन्होंने तुगलक वंश की भारत में स्थापना की। दूसरा, ही applied the principle of heredity to the army. उन्होंने हेरिडिटी प्रिंसिपल मतलब पिता से पुत्र, पुत्र से उसका पुत्र, उस तक जाने वाली परंपरा को शुरू किया किसने? फिरोज शाह तुगलक ने। तीसरा, ही followed a policy of appeasement of nobles in general. इन्होंने एक पॉलिसी शुरू की जिसमें नोबल्स जो, जो खास जो, अ, काम करने वाले थे लोग, जो, अ, उनके अंडर काम करने वाले कोर्टियर्स, उनको खुश करने के लिए जो है एक पॉलिसी उन्होंने शुरू की फिरोज शाह तुगलक ने। तो मैं बता देता हूं, फिरोज शाह तुगलक पहली बात तो ये संस्थापक नहीं थे तुगलक डायनेस्टी के, तो पहला स्टेटमेंट आपका रॉन्ग हो गया। तुगलक वंश के संस्थापक या उसको एस्टैब्लिश करने वाले थे ग्यासुद्दीन तुगलक या गाजी खान, जो काम करते थे अलाउद्दीन खिलजी के लिए। अलाउद्दीन खिलजी के सबसे खास जनरल्स में से एक थे गाजी खान। गाजी खान ही वो व्यक्ति था जिसने मंगोलों के अटैक को रोका था। दीपालपुर का उन्हें गवर्नर बनाया गया था ताकि उत्तर पश्चिमी इलाकों से मंगोल आक्रमण को रोका जा सके। तो पाकिस्तान, जो मॉडर्न डे पाकिस्तान है, वहां पर उन्होंने बड़े ही काबिल तरीके से डिफेंस किया था मंगोल आक्रमणों के अगेंस्ट, आप ये कह सकते हो। और एक, एक, एक बात थी कि गाजी खान ही वो व्यक्ति थे या ग्यासुद्दीन तुगलक ही वो व्यक्ति थे जिन्होंने काउंटर रेड की थी किसके ऊपर? मंगोलों के ऊपर, और उनको वापस मारकर जो है सेंट्रल एशिया तक खदेड़ कर आए थे, ठीक है। उसके अलावा हाँ, फिरोज शाह तुगलक, अब फिरोज शाह तुगलक की बात हो रही है तो इन्होंने हेरिडिटी प्रिंसिपल जो है वो शुरू किया था आर्मी में भी और नोबल्स के बीच में भी। मतलब क्या था कि अगर कोई व्यक्ति जो है आ, वो नहीं आना चाहता अपने काम पे, उसकी उम्र हो गई है, तो वो अपनी जगह पर अपने बेटे को काम करने के लिए भेज सकता है।
और तो और इतनी ज़्यादा फैसिलिटी दी थी फिरोज शाह तुगलक ने नोबल्स को और आर्मी में जो लोग थे उनको कि वो चाहें तो अपने दामाद को या अपने बेटे को किसी को भी अपनी जगह पर बाद में भेज सकते जब उनकी एक बार अब उनकी उम्र हो जाती है। तो ये ये शुरू इसलिए किया था ताकि भाई अपने नोबल्स को और अपने आर्मी जनरल्स को वो खुश रख सके, आर्मी में जो भी लोग हैं वो सब खुश रहें, ठीक है। तो ये करने के लिए ये सब ट्रेडिशन शुरू किए थे। तो ठीक है, दूसरा पॉइंट ठीक है, हाँ हेरिडिटी प्रिंसिपल शुरू किया। तीसरा एक appeasement of nobles in general जो है वो करने का भी इन्होंने काम किया। अब देखो, अब मुझे नहीं पता कि ये क्या था कि भाई क्यों इन्होंने ये डिसीजन लिया। शायद मोहम्मद बिन तुगलक जो इनसे पहले रूलर थे वो बहुत ज़्यादा अनपॉपुलर हो गए थे लोगों के बीच में और बहुत ज़्यादा डिसेंटमेंट था उनके खिलाफ, लोग जो है बहुत ज़्यादा नाराज थे। फिरोज शाह तुगलक को कांटों भरा ताज मिला था। फिरोज शाह तुगलक को पता था कि अगर मैं अपने लोगों को खुश नहीं रखूंगा तो शायद मेरी गद्दी नहीं बच सकेगी, इसलिए फिरोज शाह तुगलक ने कुछ ऐसे फैसले लिए कि अपने जनरल्स को और अपने नोबल्स को खुश रखने के लिए उसने इस तरीके के फैसले लिए ताकि वो खुश रहें, और इससे उनकी सिचुएशन में बदलाव भी आया। फिरोज शाह तुगलक फिर काफी लंबे समय तक राज कर पाए और बहुत ही काबिल जो है वो व्यक्ति बन के उभरे, ठीक है। चलो, तो इसमें करेक्ट आंसर आपका, तो सेकंड और थर्ड करेक्ट है, तो इसमें आपका आंसर आना चाहिए बी, ठीक है। तो B is your correct answer. चलो जी, next, with reference to Indian history, भारतीय इतिहास के संदर्भ में बैटल ऑफ खानवा जो है उस वो क्यों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट थी ये आपको बताना है। पहला कहता है क्योंकि इसके द्वारा सूरी वंश की स्थापना हुई थी या सूर डायनेस्टी की स्थापना हुई थी, एस्टैब्लिशमेंट ऑफ सूर डायनेस्टी। दूसरा, इसके द्वारा एस्टैब्लिशमेंट ऑफ मुगल डायनेस्टी हुई थी, इसके द्वारा मुगल वंश की भारत में स्थापना हुई थी। तीसरा, Aurangzeb succession accession to Mughal throne, इसके द्वारा मुगल गद्दी पर औरंगजेब जो है वो बैठ गए थे, या उसके बाद establishment of slave dynasty in India, या फिर इसकी वजह से जो है भारत में जो है वो गुलाम वंश की स्थापना हुई, ठीक है। तो ये चार पॉइंट दिए हुए, लेकिन इसमें सही उत्तर है, सही उत्तर है जी बी। अब आप कहोगे जी नहीं सर ये गलत है, मुगल वंश की स्थापना तो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत से हुई थी। बिल्कुल सही है, फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत से उनका भारत में प्रवेश हुआ था, उन्होंने दिल्ली पे कब्जा किया था, लेकिन उनका दिल्ली पे कब्जा तभी लेजिटिमेट रह सकता था अगर वो मेवाड़ के शासक राणा सांगा को हराते। राणा सांगा के अगेंस्ट उन्होंने, बाबर ने एक बड़ी लड़ाई लड़ी जिसे कहा गया बैटल ऑफ खानवा 1527 में। इस लड़ाई में जो है बाबर ने मेवाड़ के राजा जो या राणा राणा सांगा को हराया और फिर निश्चित किया कि हाँ उत्तर भारत पर जो है उनका ही कब्जा रहेगा। तो ये एक तरीके से मुगल एम्पायर का स्टैब्लिश करने वाली थी। ये कौन सी थी? ये थी आपकी बैटल ऑफ खानवा, ठीक है। तो राणा सांगा से जुड़ी हुई है। आगे है क्वेश्चन नंबर 9। अगला सवाल, पहली स्टेटमेंट, सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा जो है वो फर्स्ट इंडियन थे जो वाइसरॉय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में शामिल होने वाले व्यक्ति थे। पहला स्टेटमेंट कहता है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स जो है उसने सेपरेट रिप्रेजेंटेशन दिया था जमींदार्स को, जमींदारों को सेपरेट रिप्रेजेंटेशन दिया मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म ने। तीसरा, लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग्स पहले गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे, ठीक है। और चौथा, Lord Canning became first viceroy of India. तो इन चारों स्टेटमेंट्स में अगर आप देखो तो पहली स्टेटमेंट सही है, सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा 1909 के बाद जो है वो पहले व्यक्ति बने वाइसरॉय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल को ज्वाइन करने वाले। मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स ने सेपरेट इलेक्टोरेट दिया था मुस्लिम्स को, जमींदारों को कोई खास रिप्रेजेंटेशन या कुछ अलग से नहीं दिया गया था। वॉरेन हेस्टिंग्स पहले governor general of British occupied territory of India थे, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया तो लॉर्ड विलियम बेंटिक बने थे। लॉर्ड कैनिंग पहले वाइसरॉय थे, ये भारत में काम करने के लिए जरूर 1856 में आ गए थे, तब गवर्नर जनरल की हैसियत से आए थे, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 के द्वारा इनका रैंक बढ़ा दिया गया और ये बने, बढ़ा दिया गया क्योंकि बढ़ा दिया गया बदल दिया गया, क्यों? क्योंकि अब क्राउन ने टेक ओवर कर लिया था, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को वापस बुला लिया गया था और क्राउन का रोल डायरेक्टली आ गया था। तो इसी वजह से लॉर्ड कैनिंग जो है वो फर्स्ट वाइसरॉय ऑफ इंडिया बने। तो करेक्ट कौन सा है आपका? अब देखो तो सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा वाला पॉइंट करेक्ट है और चौथा आपका करेक्ट है, लेकिन इन्होंने पूछा है which of these above statements are incorrect. Incorrect कौन कौन सी है? 2 और 3। तो इस ऑप्शन में देखो तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट है, 2 एंड 3 ओनली, ठीक है। इसके हिसाब से जो आप आंसर मार्क करोगे वो 2 एंड 3। इनकरेक्ट होगा तो आपको उल्टा जवाब देना है, ठीक है। चलो आखिरी सवाल पे आ जाते हैं आज के हम। With respect to Indus Valley Civilization, which of the following statements is are correct? पहली स्टेटमेंट क्या है? Indus people did not practice ploughing as iron was unknown to them. Indus यानी सिंधु घाटी सभ्यता के लोग जो है वो लोहे का या आयरन का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करते थे, ठीक है, मतलब हथियारों का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करते थे क्योंकि आयरन उन्होंने कभी देखा ही नहीं था, ठीक है। हथियार नहीं, सॉरी, बल्कि ये कहें तो मतलब खेती, खेती नहीं करते थे, सॉरी मैंने गलत बोल दिया। तो खेती जो है वो नहीं करते थे क्योंकि उन्होंने आयरन जो है उसका इस्तेमाल जो है वो तब तक किया ही नहीं था, मतलब वो जो तब तक ढूंढा ही नहीं गया था।
Canal irrigation was a dominant feature in all areas of Indus Valley Civilization. और नहर जो है, नहरें बना दी गई थी पूरे सभी इलाकों में जहाँ तक भी सिंधु घाटी सभ्यता फैली हुई थी, और ये एक बहुत ही खास फीचर था। तीसरा कहता है वीट और बार्ले जो है ये इंपॉर्टेंट क्रॉप्स थी जो उगाई जाती थी। और चौथा कहता है हॉर्स एक बड़ा कॉमन एनिमल था और इसके रिमेन्स जो हैं कई साइट्स से पाए जाते हैं सिंधु घाटी सभ्यता के। ठीक है, तो ये चार हैं आपके सामने स्टेटमेंट्स। अब एक एक करके देख लेते हैं कि कौन सी स्टेटमेंट जो है वो ठीक है। पहला कि भाई प्लोइंग मतलब खेती जो है वो इंडस वैली के लोग नहीं जानते थे, ये गलत है। भाई खेती या ज़मीन के साथ, ज़मीन को जो है के अंदर जो है कुछ चीज़ें उगाना, ये प्रैक्टिस जो है वो थी इंडस वैली सिविलाइजेशन में। खेती के अवशेष जो है वो वहाँ से मिले, चाहे उनके पास अब वो लकड़ी के हल यूज करते थे या और दूसरे इक्विपमेंट्स यूज करते थे, चाहे वो आयरन से अननोन थे, मतलब आयरन की तब तक खोज नहीं हुई थी, लेकिन फिर भी खेती के वहाँ से अवशेष मिलते हैं। तो पहला स्टेटमेंट हो गया रॉन्ग। दूसरा, कैनल इरिगेशन डोमिनेंट फीचर, नहर जो है वो सिर्फ कुछ ही साइट से देखने को मिली है सिंधु घाटी सभ्यता की। जैसे पाकिस्तान में एक साइट है, अलादीनो नाम की एक साइट है, तो वहाँ से नहरें देखने को मिली है। आमतौर पे हर शहर में नहर देखने को मिले ऐसा नहीं था, तो इसलिए ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग हो जाएगी आपकी। सेकंड स्टेटमेंट भी रॉन्ग। थर्ड स्टेटमेंट, वीट और बार्ले, ठीक है, वीट और बार्ले जो है, वीट मतलब गेहूँ, बार्ले बाजरा, ये दोनों जो है इंपॉर्टेंट क्रॉप्स थे। हाँ बिल्कुल सही है, क्योंकि वीट उगाया जाता था उत्तर भारत के कुछ इलाकों में, पाकिस्तान की साइट्स में भी जो है वीट के जो है अवशेष मिले हैं। बार्ले, बार्ले जो है ये राजस्थान और हरियाणा की साइट से पाया जाने वाला जो है, इसके, इसके अवशेष बहुत ज्यादा पाए गए हैं, तो ये करेक्ट है, ये वीट एंड बार्ले जो है इंपॉर्टेंट क्रॉप्स थी। चौथा, हॉर्स कॉमन एनिमल था, नहीं, हॉर्स वाज अनकॉमन। अगर आपने मोहनजोदारो मूवी देखी है ना, मोहनजोदारो मूवी में अगर आप देखोगे तो ऋतिक रोशन जब मोहनजोदारो शहर में जाते हैं, वो एक पास में एक छोटा सा जगह पे रहते हैं, अमरी नाम की जगह पे, अमरी उनके गाँव का नाम होता है, वहाँ से वो मोहनजोदारो में काम के लिए जाते हैं, काम की तलाश में। तो वहाँ पर या बिजनेस करने जाते हैं, एक्चुअली काम करने नहीं जाते, बिजनेस करने जाते हैं, कुछ बेचने जाते हैं, व्यापार करने। और वहाँ पे वो क्या देखते हैं कि उन्हें एक घोड़ा दिखाई देता है उनको और उनके दोस्त को। उसे देख के बहुत हैरान होते हैं और वो उससे पूछते हैं कि देखो वो व्यापारी कैसा जानवर लेके आया है, और वो उससे पूछते हैं क्या ये दूध देता है या ये उड़ता है, ठीक है। तो उन्हें कुछ नहीं पता था उसके बारे में। ये दिखाता है वो मूवी में ये दिखाने की कोशिश की गई है कि horse was very uncommon to them, वो उनके लिए फेमिलियर नहीं थे, वो उससे फेमिलियर नहीं थे, और इसीलिए ये जो है स्टेटमेंट आपकी रॉन्ग है। सिर्फ कुछ ही साइट्स जैसे सुरकोतड़ा, लोथल, सुरकोतड़ा से तो एक्चुअल हॉर्स रिमेन्स मिलते हैं और उसके अलावा लोथल से जो है एविडेंसेस मिलते हैं हॉर्स के, तो बाकी जो है हॉर्स के बारे में ज्यादा जानकारी नहीं है इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोगों के पास, इतना जो है हमें सोर्सेज से पता लगता है। तो ये वाला जो स्टेटमेंट है ये भी आपका रॉन्ग है। तो करेक्ट आंसर है आपका थ्री ओनली जो है आपका करेक्ट है, मतलब बी सही है इसमें, ठीक है। तो बी ऑप्शन आपका सही होगा। तो ये थे आपके टेन इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज और आज के लिए इतना ही, और हम अगली बार फिर मिलेंगे कुछ और नए एमसीक्यूज के साथ, जिससे आपकी तैयारी को आप टेस्ट कर सकोगे कितना आप कर पा रहे हो। बाकी मैं सोल्यूशन करवाऊंगा किस तरीके से क्या अप्रोच रहती है सॉल्व करने की। मैंने आज आपको एक एग्जांपल के तौर पे बताया कि इस तरीके से आप चलोगे तो इस तरीके से एक एक करके स्टेटमेंट्स को देखोगे तो फिर आपके लिए ज़्यादा मुश्किल नहीं होगी, मल्टीपल स्टेटमेंट्स वाले क्वेश्चंस भी आप कर लोगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, बाकी फिर मिलते हैं, चलिए।